नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक केमिकल सेक्टर के बारे में। तो कंपनी का नाम जो है वो है यूपीएल। आप सभी जानते हैं यूपीएल के बारे में। यूपीएल देखा जाए एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में टॉप रैंकिंग में इसका नाम शामिल है। तो जितने सारे केमिकल इंडस्ट्रीज़ है, बहुत सारे अलग-अलग सेक्टर के वाइज इंडस्ट्रीज़ होते हैं, मतलब केमिकल के बहुत टाइप होते हैं। तो यूपीएल जो है वो टोटली ज़्यादातर मतलब फर्टिलाइज़र एग्रीकल्चर के ऊपर ज़्यादातर काम करते हैं। तो इस कंपनी के बारे में आज मैं बात जरूर करूंगा यहाँ पे, क्योंकि ये जो कंपनी है पिछले पाँच दिनों में देखा जाए बहुत अच्छा सा एक अपट्रेंड मूवमेंट में चल रहा है। तो कि इसके पीछे क्या रीज़न है और इस रीज़न को फॉलो करके आपको क्या करना होगा, उसी के बारे में यहाँ पे बात करूंगा। तो वीडियो को पूरा देखिए और अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल भी कर दीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information और अपडेट्स चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले और एक चीज़ आपको जरूर बता दूं, आप अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो नीचे लिंक दिया गया है, उस लिंक से जाकर आप ओपन कर सकते हैं। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर यहाँ पे आ चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना शानदार नजरिया आज के दिन भी देखने को मिला। तो करीबन करीबन चार परसेंट तक तेजी आज के दिन ही देखने को मिला। देखिए इस तरीके से तेजी के पीछे कोई ना कोई तो रीज़न जरूर होगा, उस रीज़न के बारे में तो जरूर डिस्कस करूंगा। तो उससे पहले कंपनी का कुछ पिछले पैरामीटर भी आपको दिखा देता हूँ। पिछले पाँच दिन में किस तरीके से परफॉर्मेंस के आप देख लेंगे, करीबन करीबन सात परसेंट तक तेजी। देखिए सात परसेंट तेजी कोई छोटा मोटा अमाउंट मतलब छोटा मोटा पार्ट पार्ट नहीं होते हैं, अच्छा खासा एक पार्ट माना जाता है। और केमिकल सेक्टर से बिलोंग करने वाला यूपीएल मतलब यूनाइटेड यहाँ पे फॉस्फोरस लिमिटेड जो है, तो इस कंपनी के बारे में बात करूँ तो मुझे इस कंपनी में बहुत पॉजिटिविटी डेटा मुझे हमेशा देखने को मिला है। तो इस कंपनी का मैं एक मंथ की चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ आपके सामने, करीबन साढ़े दस परसेंट ग्यारह परसेंट तक बोल सकते हैं इसका परफॉर्मेंस देखने को मिला। और आप इस कंपनी के ऊपर सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो आपको कुछ आ, मतलब profit no profit no loss इस तरीके से कुछ परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। और एक साल की चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो सिक्सटी फोर परसेंट का रिटर्न दिया। देखिए सिक्सटी फोर परसेंट रिटर्न कोई छोटा मोटा रिटर्न नहीं होते हैं, अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पे माना जाता है। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आपके सामने ओपन कर दूँ तो देखिए कितना शानदार आपको एक परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। हाँ, यहाँ पे कोरोना के सिचुएशन में अच्छा खासा गिरावट हुआ था। दो हज़ार अठारह के आ, मार्केट में जब आ, मतलब प्रॉब्लम इशू आया था तब भी यहाँ पे गिरावट हुआ था। तो इस तरीके से कुछ गिरावट आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो करीबन करीबन सिक्सटी टू थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। तो तो कंपनी का कौन सा न्यूज़ के कारण या इस तरीके से तेजी आपको देखने को मिल रहा है वो भी तो आपको देखना चाहिए, उसी के बारे में चलो फटाफट आके देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यूपीएल, यूपीएल जो है गेन 7% इन 4 डेज, 4 दिन में 7% तक यहाँ पे आ, उछाल देखने को मिला है। On hope of margin expansion, मतलब इसका जो मार्जिन है वो ऑब्वियसली ग्रोथ हुआ है, इसी के बारे में यहाँ पे बात किया जा रहा है। देखिए मार्जिन का ग्रोथ ऑब्वियसली कंपनी के लिए पॉजिटिविटी माना जाता है, तो इस चीज़ के ऊपर आपको जरूर फोकस होना चाहिए। तो इस न्यूज़ के चलते हुए यहाँ पे आप देख सकते हैं जिस तरीके से परफॉर्मेंस हो रहा है उसका जो मेन कारण है आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए shares of UPL were up 3.6%, आज के दिन ही 3.6% उछाल देखने को मिला। तो मंडे के दिन हाँ एक्चुअली देखा जाए इसका उछाल ज़बरदस्त देखने को मिला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एक्चुअली टोटल जो फिगरेशन है आप देखेंगे जो स्टार्टिंग होल्डिंग डे है, मतलब जब से स्टार्ट हुआ था तो तो यहाँ पे देखा जाए जो एक्चुअली जो टोटल 52 वीक का हाई भी नज़दीक है। कंपनी जिस तरीके से काम कर रहा है उसके हिसाब से कंपनी टॉप लेवल में यहाँ पे आकर खड़ा हुआ है और अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहा है, कर भी रहा है। साथ ही साथ 52 वीक का हाई के नज़दीक भी इस कंपनी का देखने को मिला है। तो कंपनी का कुछ आ, मतलब जो फर्टिल जो एग्रीकल्चर के ऊपर कंपनी जो बिजनेस करते हैं, जो केमिकल सेक्टर से बिलोंग करते हैं, ज़्यादातर देखा जाए कंपनी एग्रीकल्चर के ऊपर ही यहाँ पे। तो इस कंपनी के डिटेल्स के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आप डिटेल्स पढ़ सकते हैं, मगर आपको मैं इस कंपनी के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे तो यूपीएल जो इसका जो मेन बिजनेस है वो एक्चुअली एग्रीकल्चर के ऊपर बिजनेस है और केमिकल सेक्टर से कंपनी काम करते हैं। कंपनी का जो टोटल डिटेल्स है आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं कौन सा कौन सा सेक्टर से कंपनी पैसा कमाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इसका जो मेन जो रेवेन्यू जनरेट होता है यूपीएल ड्राइव टोटल 80% जनरेट होता है प्रोडक्शन ब्रांड के ऊपर। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टी लोकेशन के प्लान के ऊपर यहाँ पे कंपनी मैन्युफैक्चर भी करते हैं बहुत सारे जगह पे। 44 मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज है इस कंपनी का आ, सबसे बड़ी बात। और साथ ही साथ company North America, Latin America, साथ ही साथ और भी बाहर की वर्ल्ड के बहुत सारे कंट्रीज़ में कंपनी बिजनेस करते हैं। तो इस कंपनी का जो रेवेन्यू जो बैकअप आते हैं टोटल आप देख सकते हैं कंपनी का जो टोटल 40% रेवेन्यू जनरेट होता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए हर्बिसाइड सेगमेंट से थर्टी थ्री परसेंट से जो यहाँ पे इंसेक्ट टेड सेगमेंट से यहाँ पे जनरेट होता है और बाकी अदर्स परसेंट यहाँ पे ट्वेंटी सेवन परसेंट देखने को मिल रहा है। तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से बात करो कंपनी लार्ज कैप कंपनी देख से, देखने को मिलेगा। सिक्सटी वन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है और कंपनी का करंट सिनेरियो जो है एट हंड्रेड इलेवन, यहाँ पे चेंजिंग नहीं हुआ आज के दिन का जो परफॉर्मेंस के हिसाब से। कंपनी का स्टॉक का जो पी रेशियो है वो नाइन टू वन है। कंपनी का बुक वैल्यू जो है वो टू हंड्रेड सेवेंटी थ्री है। कंपनी का return of capital employed thirteen percent है, रिटर्न ऑफ इक्विटी फिफ्टीन परसेंट है। तो ओवरऑल दोनों ही एक एवरेज लेवल में है। साथ ही साथ कंपनी का जो डिविडेंड है वो one point two three percent dividend company दे चुके हैं। कंपनी का इंडस्ट्रीज पीओ जो है वो थर्टी टू पॉइंट एट है। कंपनी का एनुअल इनकम जो है वो करीबन two thousand eight hundred seventy one है। तो ओवरऑल कंपनी का जो डेप्थ है वो twenty four thousand four hundred यहाँ पे टोटल डेप्थ है। तो कंपनी का डेप्थ ऑफ इक्विटी जो है वो वन पॉइंट वन सेवन कंपनी का डेप्थ ऑफ इक्विटी है। तो फ्री कंपनी के हाथ में जो पैसे है मतलब कैश जो है वो five thousand one hundred forty seven है। कंपनी का अर्निंग पर शेयर के बारे में बात करूँ तो 41 है। कंपनी के पास प्रोमोटर के पास 28% होल्डिंग है, मतलब प्रोमोटर के पास उतना ज़्यादा होल्डिंग यहाँ पे देखने को आपको नहीं मिलेगा। तो कंपनी के और भी आपको डेटा दिखा दूँ तो कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करता है कंपनी नंबर वन पोजीशन में है, ठीक है। एग्रीकल्चर, केमिकल, एग्रोकेमिकल के ऊपर काम करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो एक्चुअली एग्रीकल्चर के ऊपर जितने सारे कंपनीज हैं उनमें से कंपनी नंबर वन है उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से। और कंपनी का जो बाकी डिटेल्स है आप देख सकते हैं, कंपनी हर साल में हर साल में प्रॉफिट कर रहा है, ज़बरदस्त प्रॉफिट। तो इसी कंपनी के लिए इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है, कंपनी का जो फिगरेशन है वो अच्छा खासा देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो फाइव हंड्रेड से स्टार्ट हुआ था टू थाउजेंड टेन में, उसके बाद देखिए यहाँ पे फाइव फाइव हंड्रेड, उसके बाद seven hundred, nine hundred, one thousand one hundred, उसके बाद one thousand seven hundred, two thousand, उसके बाद वन थाउजेंड फोर हंड्रेड, इस तरीके से अभी जो फिलहाल सिनेरियो है वो थ्री थाउजेंड भी क्रॉस कर चुके हैं। तो एक ज़बरदस्त ग्रो अप यहाँ पे देखने को मिला है। तो इस कंपनी के ऊपर आप पॉजिटिविटी रह सकते हैं क्योंकि कंपनी का सेल्स ग्रोथ भी ज़बरदस्त है, प्रॉफिट ग्रोथ भी शानदार है, रिटर्न ऑफ इक्विटी भी शानदार है। साथ ही साथ आपको किस तरीके से रिटर्न दिया वो भी देखना चाहिए। दस साल में ट्वेंटी फोर परसेंट, पाँच साल में थर्टीन परसेंट, तीन साल में सिक्सटीन परसेंट, एक साल में तो सिक्सटी वन परसेंट का रिटर्न दिया। शानदार यहाँ पे आपको रिटर्न फिगरेशन देखने को मिलेगा। एवरेज आपको निकल के दूँ तो करीबन फिफ्टी परसेंट से ऊपर आपको रिटर्न मिल रहा है। देखिए मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, कोई भी कंपनी आपको फिफ्टीन से ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दे रहा है तो उस कंपनी के ऊपर आपको भरोसा होना चाहिए। तो अगर उस कंपनी के सारे पैरामीटर पॉजिटिव है, हाँ कंपनी का कुछ डेटा नेगेटिव है जो है कंपनी का कर्जा, कंपनी कर्जा लेके बैठे हुए हैं। देखा जाए तो twenty four thousand four hundred crore का कर्जा कंपनी के पास है और कंपनी अभी भी लेके रखा है। और साथ ही साथ कंपनी का जो फिगरेशन है उसके बारे में बात तो कंपनी का प्रोमोटर होल्डिंग जो है वो ट्वेंटी सेवन परसेंट था, अभी भी 27 परसेंट होल्डिंग है। एफ I देखिए 14 परसेंट होल्ड करके रखा था, अभी 13 परसेंट है, 35 परसेंट है। डी एस नाइन परसेंट था, अभी 17 परसेंट है। पब्लिक देखिए 20 परसेंट था, अभी 18 परसेंट है। तो ओवरऑल सबके पास इस कंपनी का हिस्सेदारी है। तो कंपनी का चार्ट पैटर्न आपको लॉन्ग टर्म के में दिखा चुका हूँ। कंपनी का परफॉर्मेंस धीरे धीरे ग्रोथ हो रहा है और एग्रीकल्चर में और केमिकल इंडस्ट्रीज में हर सेक्टर के हर कंपनीज को अच्छा खासा एक तेजी देखने को मिला है, एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल रहा है। तो मुझे लगता है इस कंपनी के ऊपर आपको जरूर बने रहना चाहिए, आप निवेश करके रखे हैं तो, और लॉन्ग टर्म के लिए सोचेंगे, शॉर्ट टर्म के लिए मत सोचिए। और आप जितने सारे दोस्त निवेश करना चाहते हैं, कभी भी मौका मिले तो इस कंपनी के ऊपर स्टडी करके निवेश कर सकते हैं। देखिए ये, ये मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि कल जाके आप निवेश कर दीजिएगा, आप पहले स्टडी करिए उसके बाद निवेश करिएगा। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। आ, मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं अगले नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।